वो तो बिहार के मुसलमानों को ब्लैकमेल कर रहा है।
कौन?
owaisi.
owaisi साहब को सब्जी बाग आना होगा तभी, हाँ तभी इनका कुछ डंका पिटाएगा, और नहीं तो बारह गो का बारह जीरो पर चल जाएंगे वो।
सब्जी बाग। हाँ,
डब्बा गोल हो जाएगा उसका, owaisi का।
किसका? owaisi का।
आ he is the subset of B J P.
लगता है जीतेंगे बिहार में owaisi?
जीते नहीं जीते, अपना अधिकार सबको हक है अपने लड़ने का, जीतने हारने का फैसला जनता करेगी।
हाँ, owaisi की party A I M I M Bihar में बारह सीटों पर चुनाव लड़ेगी, owaisi ने ऐलान कर दिया है। हमारे साथ अल्पसंख्यक समाज के लोग हैं, उनसे जानेंगे। बिल्लू भाई हैं, क्या लगता है बिहार में बारह सीट पे owaisi की पार्टी चुनाव लड़ रही है, क्या होगा?
owaisi को चालीसों सीट पर लड़ना चाहिए।
हाँ।
वो जो बारह गो, छह गो, पांच गो जो करते ना है, इसीलिए उन पर ब्लेम लगता है, B team, D team, C team, समझ रहे हैं।
हाँ। जी।
तो चालीसों सीट पर लड़े।
हाँ।
अगर उनकी पार्टी बारह गो पर लड़ रही है तो बहुत प्रत्याशी निर्दलीय भी लड़ रहे हैं, तो निर्दलीय में भी आप लोग खोज खाज करके दीजिए।
जी। हाँ।
ये क्या है दो गो चार गो।
हाँ।
और कहने का मतलब ये है कि हम लोग की आबादी ज़्यादा है, हम लोग से तालमेल कोई इसलिए नहीं करता है बिहार में कि मुसलमान में भी कोई लीडर हो जाएगा।
जी। हाँ।
इसीलिए owaisi जो है हैदराबाद से आकर करके उन्होंने देखा बताया कि आप लोग घबराइए नहीं, हम लोग साथ हैं।
हाँ। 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 हाँ।
तो हम लोग चालीस सीट पर owaisi जी को लड़ना चाहिए, बारह गो पर नहीं।
हाँ, तो चालीस सीट पे।
हाँ, और बिहार का राजधानी patna, patna का राजधानी सब्जी बाग है।
हाँ, सब्जी बाग।
यहाँ यहाँ से जो ऐलान होता है वो बिहार में ऐलान होता है।
हाँ।
owaisi साहब को सब्जी बाग आना होगा तभी, हाँ तभी इनका कुछ डंका पिटाएगा, हर कीमत पर उनको आना होगा, और नहीं तो बारह गो का बारह जीरो पर चल जाएंगे वो।
सब्जी बाग। हाँ।
और लड़ना है तो खोल के इंसाफ जालिम के हिमायत में जाएगा।
हाँ।
ये हाल है तो कौन अदालत में जाएगा। और दस्तार नोच खसोट कर ले उड़े अवाम, सर बचाए भी शराफत में जाएगा।
हाँ। हाँ।
फैसला हो, फैसला जो भी हो मंजूर होना चाहिए, जंग हो या एक सौ भरपूर होना चाहिए।
ओ जी।
उम्र बीत गई पत्थर तोड़ते तोड़ते, इन हाथों में तो कहनूर होना चाहिए।
हाँ,
इसीलिए हम owaisi जी को बोल रहे हैं कि चालीस सीट पर उनको लड़ना चाहिए।
चालीस सीट पे। बिल्लू भाई रुकिए, तो बारह सीट पे जो कैंडिडेट उतार रहे हैं owaisi, तो क्या होगा बारह सीट पर?
बारह को लड़ रहे हैं वो लड़े।
हाँ।
और सुन लीजिए, कोई जात पात की बात नहीं होगी।
हाँ। जी।
जिस लोकसभा में जिसका ज्यादा आबादी होगा owaisi जी उसी को टिकट दे, या ब्राह्मण हो या पासवान जी हो या कोई दलित भाई मेरा हो, जो जिस व्यक्ति है जिसका आबादी उसको हक मिलना चाहिए।
हाँ। जी। हाँ,
कोई नहीं, owaisi को चालीसों सीट पर लड़ना होगा।
तो बारह सीट में एक भी सीट जीतेंगे?
अरे बारह गो पर जीतेंगे। सुनिए, काशी राम बोले थे कि पहले लड़ो उसके बाद लड़ो हारो, फिर हरवा दो, और फिर सत्ता हाथ में ले लो।
जी जी जी, हाँ। हाँ। हाँ।
हम लोग काशी राम के बात को मानते हैं।
हाँ, तो मतलब owaisi की पार्टी चालीस सीट पे लड़ना चाहिए।
चालीसों पर, चालीसों पर होना चाहिए, बारह गो पर नहीं होगा।
हाँ। हाँ, हाँ। चालीस पे,
चालीस पर बारह गो है, उनकी अपना मांग है। अब बिहार का जनता का मांग है कि चालीसों सीट पर होना चाहिए।
हाँ। चालीसों पे एक मिनट रुके बिल्लू भाई, आओ बात करेंगे।
जी।
owaisi की पार्टी बारह सीट पे चुनाव लड़ रही है बिहार में,
तो ठीक तो कर रही है।
क्या नाम हुआ आपका?
आबिद हुसैन।
क्या लगता है जीतेंगे?
जीते या हारे उससे क्या मतलब है।
हाँ।
उनको तो चालीस के चालीस सीट पर मेरे बिल्लू भाई बोले कि उनको लड़े और सब्जी बाग आए और अपनी आवाज़ों को जो है अपने रखें।
हाँ। हाँ।
ये राजधानी है, patna की राजधानी सब्जी बाग, सारा चीज़ तो उन्होंने बताया आपको डिटेल।
हाँ। तो मतलब आप लोग सब्जी बाग बुलाना चाहते हो owaisi साहब को?
हाँ, आए सब्जी बाग ही में जो आएंगे तभी जो है उनके, तभी
हाँ, तो मतलब लगता है जीतेंगे बिहार में owaisi?
जीते नहीं जीते अपना अधिकार सबको हक है अपने लड़ने का, जीतने हारने का फैसला जनता करेगी, ठीक है ना।
हाँ हाँ। देखिए तो लग रहा है कि owaisi कुछ कमाल करेंगे बिहार में।
कमाल तो पहले कर गए कि पांच गो विधायक जीत गए और तेजस्वी यादव चार गो को ब्लैकमेलिंग कर लिए और उसके बाद चार गो वो लेकर के भागे, और जब फाइनल का दिन हुआ तो उन्हीं का तीन गो भाग गया।
जी। हाँ। हाँ।
तो जो बोइएगा वही ना पाइएगा।
हाँ।
तो आपको कह रहे हैं कि बारह सीट नहीं चालीसों सीट पर owaisi को लड़ना चाहिए और जिसका जो आबादी है उसको टिकट मिलना चाहिए पक्का।
चालीस पे पक्का। चलिए, तो खेला नहीं होगा चौबीस में?
खेला यही होने जा रहा है जो हम बोल रहे हैं।
आज चौबीस में
चौबीस में जो खेला है यही खेला है। owaisi को चालीसों सीट पर बिहार में लड़वाना चाहिए।
अब मोदी जी फिर बनेंगे प्रधानमंत्री।
अरे मोदी जी बनेंगे, सुनिए, गठबंधन मिलकर के एक ताकत बन गया है और नरेंद्र मोदी जी का जो है निशाना ई वी एम पर गया हुआ है।
हाँ हाँ हाँ,
अब जो फैसला करेगा ई वी एम करेगा।
aimim करेगा। क्या नाम हुआ?
अनवर अली।
owaisi की पार्टी बारह सीट पे चुनाव लड़ रही बिहार में।
हम लोग लखनऊ के हैं।
हाँ
लखनऊ में हमारे बाप दादा की पूरी ज़मीन है।
हाँ।
ये हम लोग की ज़बरदस्ती वहाँ पर लखनऊ में अकबरगंज में ये लोग ने तोड़े, तो हम लोग के घर मकान क्यों तोड़े?
कौन लोग कौन लोग
और कोई लिखत में कुछ नहीं दिया गवर्नमेंट ने।
कौन लोग तोड़े?
कौन? वहाँ की सरकार ने।
बिहार में owaisi की पार्टी बारह सीट पे चुनाव लड़ेगी, क्या होगा?
owaisi को हिसाब, अगर मुसलमान एक साथ रहे owaisi को जिताना पड़ेगा।
हाँ, क्या?
डब्बा गोल हो जाएगा उसका, owaisi का।
किसका? owaisi का।
आ he is the subset of B J P.
Okay, क्या होगा owaisi का बिहार में?
वही बोलेगा।
कौन है?
सबसे सबसेट ऑफ B J P, B J P का बी टीम है।
कौन?
तेलंगाना में एक सौ उन्नीस सीट विधानसभा है, नौ सीट पर ला, बाकी एक सौ दस सीट पर नहीं ला।
हाँ हाँ
क्यों नहीं ला? होम स्टेट उसका है।
हाँ हाँ।
तो
वो तो बिहार के मुसलमानों को ब्लैकमेल कर रहा है owaisi.
कौन? owaisi की पार्टी बारह सीट पे बिहार में चुनाव लड़ेगी, लेकिन लोग जो है वो कह रहे हैं कि उनको चालीस सीट पे चुनाव लड़ना चाहिए, क्योंकि और एक शख्स ने तो यह कह दिया कि वो भाजपा का बी टीम है और बिहार के मुसलमानों को ब्लैकमेल कर रहे हैं owaisi.
हाँ।
बहरहाल owaisi की पार्टी बारह सीट पे जो बिहार में चुनाव लड़ेगी, क्या होगा नतीजा ये तो जून में पता चलेगा। हमारी बातचीत में आपकी क्या राय है वो नीचे कमेंट कर दे। फेसबुक पे देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर ले, यूट्यूब पे देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिलहाल अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।